हेलो, नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, कसकाय। जी हाँ guys and girls, so finally वो समय आ चुका है जब आपका एग्जामिनेशन अब आपके बहुत ही ज्यादा करीब है, बस एक कदम की दूरी पे है आपका एग्जामिनेशन। और बच्चों के मन में कभी कभी जो है बहुत सारे सवाल आ रहे हैं कि सर क्या है वो चीजें जो हमें एग्जामिनेशन हॉल में ले जाना है, क्या है वो चीजें जो हमें एग्जामिनेशन हॉल में नहीं ले जाना, हमारा ड्रेस कोड जो है वो क्या होना चाहिए, कौन से कपड़े हम पहनकर जाएं, कौन सी वॉच पहनकर जाएं, क्या हम इयररिंग्स पहन के जाएं, क्या हम रिंग जो है वो अपनी पहन के जाएं या नहीं जाएं। ये सारी चीजें आप लोगों के मन में सवाल आ रही हैं जो आप बार बार मेरे टेलीग्राम चैनल पर मुझसे पूछ रहे थे। So I thought why not examination के पहले एक बार आप लोगों को डिटेल्ड फॉर्म में बता दिया जाए कि क्या है वो चीजें जो आपको यहां पर एग्जामिनेशन हॉल में ले जाना है, कौन सी चीजें आपको नहीं ले जानी है। माइंड you, आप लोगों को बता दूं ये वीडियो आप लोग जो है स्पीड बढ़ाकर देखेंगे, इतना टाइम नहीं लगाएंगे। मैं टाइम लगा रहा हूं एक्सप्लेन करने में क्योंकि मुझे चाहिए कि मैं पूरा एक्सप्लेन करूं। आप लोग जो है लेकिन इसको बढ़ाकर देखना ताकि आप वही एक्सप्लेनेशन थोड़ा स्पीड में जल्दी समझ पाओ, ठीक है। एट the same time यहां पर दिए हुए लाइक बटन को जिन जिन बच्चों ने अभी तक क्लिक नहीं किया जल्दी से कर दो, और साथ ही साथ यहां दिए गए सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर लो ताकि हम और ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक पहुंच सकें। जी गाइज एंड गर्ल्स, तो आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है डिस्कशन का वो ये होगा कि how not to ruin your mhcet law examination. आपका जो ये mhcet law examination है इसको आपको कैसे रुइन नहीं करना है, क्या वो चीजें हैं जिनको आपको ध्यान में रखना है और क्या वो चीजें हैं जो आपको एग्जाम में ले जानी है और कौन सी चीजें नहीं ले जानी है। जी हाँ guys and girls, so let us start with the very first and the most important thing. Here we are talking about the admit card. जी हाँ, यहां पर आप सभी को बता देते हैं कि एडमिट कार्ड एक ऐसी चीज है जिसके बिना आप एग्जामिनेशन हॉल में जाने का सोच भी नहीं सकते, ये तो आप लोगों को अब पता होगा। But what I want to tell you guys is कि जब आप अपना एडमिट कार्ड प्रिंट कर रहा हो, प्लीज do make sure कि आप दो कॉपी करा लें। एक कॉपी को आप कहीं और रखिएगा, अगली कॉपी को कहीं और रखिएगा, दोनों को सेफ जगह पर रखिएगा। इसलिए कह रहे हैं क्योंकि खुदा ना खास्ता गलती से अगर आपकी एक कॉपी मिस आउट हो जाती है, at least you will have another copy with you. दोनों कॉपीज को साथ में मत रखना कि अरे वाह देखो मैंने दो कॉपी निकलवा ली, एक के ऊपर एक रखी और उसको कहीं पे रख दिया, बाद में पता चलता है कि वो आपके बैगेज में नहीं है या जहां पर भी आप उसको ले जा रहे थे वहां पर आपको वो जो है मिल नहीं रहा है। प्लीज ऐसी गलती मत करना। दो कॉपी का एम ही ये है कि आप अलग अलग जगह उनको रखें ताकि वो सेफ एंड सिक्योर्ड रहे। चलिए अब बात करते हैं sir second thing. Now we are talking about the photo ID proof. जी हाँ, when we talk about the photo ID proof, sir आप आधार कार्ड ले जा सकते हो, पासपोर्ट की कॉपी ले जा सकते हो, आप ड्राइविंग लाइसेंस ले जा सकते हो, बट To be on a safer side, to be on a safer side, चूंकि बहुत सारे सेंटर्स ऐसे हैं जो अपने खुद के ही रूल्स ले आते हैं एट टाइम्स, और उस समय तो हमारे पास इतना टाइम नहीं होगा कि हम बोलें कि नहीं देखो mhcet की वेबसाइट पे ये लिखा था, आप ये ले जा सकते हो, ये नहीं ले जा सकते हो, इतना समय हमारे पास नहीं होगा। इसीलिए what I say is to be on a safer side, please do make sure कि आप अपना आधार कार्ड जो है वो ले जा रहे हो। ठीक है, अब जब आधार कार्ड ले जा रहे हो तो सिर्फ और सिर्फ ओरिजिनल कॉपी नहीं ले जानी है, आपको इसके साथ दो इसकी फोटोकॉपी कराकर भी ले जानी है। दो करा लेना, 2-3 रुपए में कुछ नहीं बिगड़ेगा, बट अगर वहां पर उन्होंने दो कॉपी मांग ली तो एटलीस्ट आप उस पोजीशन पे होगे जहां आपको दौड़ते हुए भागते हुए इधर उधर नहीं जाना पड़ेगा, आप आराम से पहले से ही कॉपी लेकर जा रहे हो। Very good. तो सर चूंकि हमने दो फोटोकॉपी निकाल ली है, अब तो ओरिजिनल की जरूरत हमको है नहीं, हम सेफली मम्मी पापा को देके जाते हैं ताकि हम गिराएंगे नहीं। गाइज एंड गर्ल्स बड़े हो गए हो अब आप लोग, 12th class जो है वो आप पार कर चुके हो, प्लीज ध्यान रखना, प्लीज ध्यान रखना अपने आधार कार्ड का, क्योंकि आपको ओरिजिनल कॉपी भी ले जानी है। ठीक है, आप अपनी ओरिजिनल कॉपी मिस नहीं कर सकते। जीरोक्स ले जा रहे हो वेरी गुड, बट साथ ही साथ आपको ओरिजिनल कॉपी भी ले जानी है। तो यहां पर हमको समझ में आता है एडमिट कार्ड ले गए हैं और साथ ही साथ फोटो आईडी प्रूफ जो है वो उसकी जीरोक्स के साथ हम ले जा रहे हैं। Next is passport size photographs. Sir are we required to take passport size photographs along with us? Yes. How many? Sir, two. Two. दो फोटोग्राफ्स आपको ले जानी है। सर वेरी गुड, अभी अभी कल ही हमने जाकर खिंचाई थी, thank God हमारे पास वो बहुत सारी है, हम उसमें से दो निकाल लेंगे। नहीं, ऐसी गलती मत करिएगा। आपकी जो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपने एग्जामिनेशन फॉर्म भरते समय लगाई थी वही पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ ले जानी है। सर वो तो हमारे पास है नहीं, अब तो ये बहुत बड़ा इशू हो गया। नहीं है, डिजिटल फॉर्म में तो होगी, पास जब आपने फॉर्म भरा होगा उसका प्रिंट आउट अभी कहीं बाहर जाकर निकलवा लो तुरंत के तुरंत, या फिर अगर आप ऐसी सिटी में रहते हो जहां ब्लिंकिट जोमैटो जेप्टो काम करता है तो ब्लिंकिट से मंगा लो, वो आपको 10 मिनट में लाके दे देंगे घर में। ठीक है, पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स वो लेके जानी है जो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपने फॉर्म में भरी है वही ले जाइए, ताकि किसी प्रकार का कंफ्यूजन ना हो, क्योंकि अगेन बहुत सारे सेंटर्स मना कर देते हैं एडमिट करने से अगर वही सेम फोटो नहीं है तो। ठीक है, वहां आपको बोलेंगे अंडरटेकिंग लिख के दो, नहीं हम अलाउ नहीं करेंगे। ये सब जो गंदगी होगी उसकी वजह से आपके एग्जामिनेशन का जो शांति से भरा टेम्परामेंट होना चाहिए उसको ये नुकसान पहुंचा सकता है, जो कि आप और हम बिल्कुल भी यहां पर नहीं चाहेंगे। इसीलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज अपना जो है आप पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ वही लेकर जाएं जो आपने एग्जामिनेशन के टाइम फॉर्म में फिल की थी। इसके अलावा सर स्टेशनरी ले जाना है क्या सर? यस, आपको दो बॉल पॉइंट पेन ले जाने हैं, एक ब्लू कलर का, एक ब्लैक कलर का। घर वालों से 10 रुपए लेके जाना, मार्केट में जाना, उनसे कहना मेरे को दो यहां पर बॉल पॉइंट पेन चाहिए, एक ब्लू एक ब्लैक। सबसे सिंपल पेन जो हो वो लेकर जाना। क्यों कह रहे हैं? क्योंकि कुछ सेंटर्स आपको अलाउ कर देंगे पेन अंदर ले जाना, बट कुछ सेंटर्स जो है वो मना कर देते हैं, वो कहते हैं कि हमारा खुद का पेन होगा, आप अपने पेन यहां पर जो है डिब्बे में रखकर जाइए। अगर उन्होंने ऐसा बोला, आप में से कुछ लोग हुए, अरे सर हमको तो थोड़ा सा शो ऑफ करना है ना, पापा ने पिछले बर्थडे पे तो पार्कर पेन गिफ्ट किया था या पापा को किसी ने गिफ्ट किया था, तो हम एक काम करते हैं वही पेन ले जाते हैं। मत ऐसी गलती करना, वो आपके बाहर रखवा देंगे, आपका ब्रेन जो है कंटिन्यूअसली चलता रहेगा कि यार मेरा पेन बाहर रखा है, पेन बाहर रखा है, कोई चुरा ना ले जाए, एग्जामिनेशन पूरा यहां खराब हो जाएगा। समझ में आया? सो क्या नहीं करना है सर, आपको जो है पेन एकदम बेसिक वाला ले जाना है। सर वहां तो हमारा OMR based नहीं है, हमारा तो ऑनलाइन एग्जाम है, फिर क्यों दो पेन ले जाओ ना, क्या बुरा ये दो पेन ले जाने में, कितनी बड़ी आपकी जो है यहाँ पर मेहनत लग रही है। ले जाओगे आपका माइंड फ्री रहेगा, चिल रहेगा, किसी ने मांग लिया कहीं लगने लगा हम उसको यूज कर लेंगे। ठीक है, I hope यहां तक सारी चीजें क्लियर है। चलिए let's move ahead to the next thing. Sir additional things that you are required to carry along with these essentials. Ji now क्या है वो चीजें सर एंड मैम? सबसे पहली चीज वाटर बॉटल। इस दुनिया में सबसे ज्यादा टेम्परेचर जो आज तक किसी जगह पे हॉटेस्ट देखा गया है वो अप्रोक्सीमेटली 56 पॉइंट सम डिग्री सेल्सियस देखा गया है। दिल्ली में कल 52.3 डिग्री सेल्सियस जो है टेम्परेचर देखा गया है। इंडिया इस समय सिवियर हीट वेव्स जो है वो उस पे आने के चांसेस हैं और आ रही हैं कंटिन्यूअसली। इसीलिए आप जिस जगह एग्जामिनेशन देने जाओगे एसी नहीं होगा, आप जिस जगह एग्जामिनेशन देने जाओगे पंखा चल रहा है नहीं चल रहा है नहीं पता होगा, आप जिस एक जगह एग्जामिनेशन देने जाओगे उतने बड़े हॉल में जहां भी पंखा है आप तक वो पहुंचेगा नहीं पहुंचेगा पता नहीं। ये सब हो गया एक पहलू। दूसरा पहलू सर, आपको बिल्कुल भी नहीं पता कि जहां आप एग्जामिनेशन देने जा रहे हो वहां पानी पीना जो है उसके लिए आपको दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा, तो क्यों रिस्क लेना यार। आप क्या कर सकते हो, let me tell you कि आपके पास जो है कुछ इस प्रकार का एनर्जॉल होता है, या फिर जो है आपने देखा होगा इलेक्ट्रॉल होता है, या फिर ग्लूकॉन डी होता है, जो बेसिक से बेसिक चीज हो वो पानी की बॉटल में ट्रांसपेरेंट आप थोड़ा सा भरकर ले जाइए, ट्रांसपेरेंट बॉटल, और वहां पर आप जाकर उसको यूज करिए। थोड़े थोड़े समय में आप पीते रहिएगा ताकि डिहाइड्रेशन ना हो, ये ब्रेन कंटिन्यूअसली चलता रहे, क्योंकि ये ब्रेन चलना बहुत इंपॉर्टेंट है। वहां आप लड़ नहीं सकते कि पानी क्यों नहीं मिल रहा है, कैसा मिल रहा है, हाइजीनिक मिल रहा है नहीं मिल रहा है, इसलिए आप पहले से प्रिपेयर्ड होकर जाओ फॉर the worst.
क्लियर है जी? तो वाटर बॉटल ले जानी है सो that आप हाइड्रेटेड रहें। Sir, my father just gifted me a beautiful watch for my birthday last month, तो मैं सोच रहा हूं सर वही एप्पल वॉच पहन के जाऊंगा, वही नॉइस की स्मार्ट वॉच जो है वो पहन के जाऊंगा, वही नथिंग की स्मार्ट वॉच जो है पहन के जाऊंगा, थोड़ा अच्छा लगेगा सर, मैं वहां टाइम देख पाऊंगा। सर एंड मैम, आपकी उस वॉच को ऐसे उतरवाया जाएगा और बाहर ऐसे फेंक दिया जाएगा। आपको बोलेंगे या तो आप उसको कहीं रखकर आइए या फिर आप एग्जामिनेशन हॉल के अंदर मत आइए। क्या आप ये सब अफोर्ड कर सकते हैं? नहीं। You are not required to carry any of the digital devices, any of the smart devices. So make sure आप वो घड़ी नहीं लेकर जा रहे हो जो घड़ी आपके पापा जी ने या पिताजी ने अभी कुछ दिन पहले आपको बर्थडे पे गिफ्ट दी है। आप वो घड़ी लेकर जा रहे हो जिसके लिए हम 7th 8th में लेटर लिखा करते थे ना, अपने बड़े भाई को पत्र, किस चीज के लिए? एग्जाम नजदीक आने पर घड़ी को मांगने बाबत। तो वो जो चीजें हम लिखते थे ना, वही वाली घड़ी, मोस्ट बेसिक एनालॉग वॉच जिसमें कांटे होते हैं, वो आपको टाइम बताते हैं, वो घड़ी चाहिए। वो घड़ी आप जरूर लेकर आए, क्योंकि एग्जामिनेशन हॉल में आपको घड़ी मिलेगी नहीं मिलेगी नहीं पता होगा। आपने जितने मॉक दिए हैं आपको पता है कि आपके मॉक में कितना समय किस चीज में लगना चाहिए, उस हिसाब से आप एक अप्रॉक्स टाइम इस घड़ी में देखकर करेंगे। क्लियर है? चलिए अब बात करते हैं सर स्नैक्स। बहुत सारे बच्चे आप में से ऐसे होंगे जिनका एग्जामिनेशन सेंटर आपके घर से बहुत दूर होगा, बहुत सारे ऐसे होंगे जिनका दूसरे सिटी में होगा, राइट? तो ऐसी स्थिति में क्या करना है सर? देखो, अगर दूसरी सिटी में या तो आप रिश्तेदार के यहाँ रह रहे होगे या आप होटल में रह रहे होगे, वहां से एग्जामिनेशन सेंटर कितना दूर है ये आपको भी नहीं पता है ना, और आपके घर से भी कितना दूर है ये भी नहीं पता। लेकिन ये जो पेट है ना, इसको आदत है, इसको आदत है किस चीज की? मम्मी के हाथ के वो सुबह सुबह जो ब्रेकफास्ट मिलता है बढ़िया, उसको खाने की। जब भूख लगे, अगर कुछ अवेलेबल नहीं है, हम जल्दी से गेट खोलेंगे रेफ्रिजरेटर का, उसके अंदर जो भी होगा बचा हुआ हम उसको खा लेंगे। तो ये पेट कंटिन्यूअसली आपको HCl का सप्लाई देता रहता है। वो कहता है हाँ भैया टाइम हो गया, ये लो HCl डालो, क्योंकि अभी जो है ये आएगा और बहुत सारा खाना खाएगा, अभी देखो चिप्स के पैकेट पेलेगा ये अभी, है ना। तो उसको तो पता है, तो वो कंटिन्यूअसली HCl जो है आपको सप्लाई कर रहा है। अब वो HCl चूंकि अगर आपका पेट खाली रहता है, यहां पर क्या करेगा सर? एसिडिटी क्रिएट करेगा, आपका स्टमक अपसेट हो जाएगा, जो कि आपके एग्जामिनेशन के परफॉर्मेंस को हैम्पर करेगा। This is a real problem, it happens with all of us. तो क्या करना है? मेक श्योर आप थोड़ा बहुत कुछ हल्का फुल्का खाने का अपने साथ रखे हुए हैं। एग्जामिनेशन हॉल के अंदर मंचिंग करते खाने के लिए, अरे नहीं जी, एग्जामिनेशन हॉल के अंदर जाने से पहले तक आप एक चॉकलेट खाकर चले जाओ, आप जो है कुछ स्नैक्स खा लो, मम्मा का हाथ का बना हुआ कुछ खा लो, ताकि इस पेट को एम्प्टी ना रखा जाए और ये पेट थोड़ा बहुत जो है वो शांत रहे उस समय पर।
ठीक है, तो yes you have to take some snacks. Snacks के नाम पे भाई बड़े बड़े समोसे विद चटनी और ये सब चीजें, नूडल्स और पाव भाजी, ये सब खा के मत जाना, वरना दूसरे टाइप की प्रॉब्लम हो जाएगी और वो आपको पता है उसके लिए फिर कुछ ऑप्शन नहीं है हमारे पास। ठीक है, तो इतना मत खा के जाना, लाइट स्नैक्स बोले, वरना बोलो आदित्य भैया ने बोला था बढ़िया खा के जाओ सर, हम तो समोसे और टमाटर की चटनी और साथ में रेड वाली चटनी और यहाँ पे जो है वड़ा पाव ये सब खा के गए थे। मत करना ऐसी गलतियां, ठीक है। चलो let's move ahead to the next one. Sir what not to carry. सबसे बिगेस्ट प्रॉब्लम is ये समझना कि क्या क्या चीजें हमको जो है यहां पर कैरी करके नहीं ले जानी है अपने साथ। क्या है वो चीजें सर एंड मैम? सबसे पहले electronic gadgets. Sir electronic gadgets कौन ले जाता है सर? सर होता है जब आप अपने गले में वो नेकबैंड चलाए ना, आजकल जो कान में लगा लेते हैं हम, वो नेकबैंड लगा के जाते हो ना, उसके बाद आप उसको ऐसे ज्वाइन कर देते हो, फिर आप भूल जाते हो। मेरे साथ, मेरे फ्रेंड्स के साथ कई बार ऐसा हो चुका है कि जब हम एग्जामिनेशन हॉल देने जाते हैं ना, तो हम वो पहनकर ही अंदर चला जाते हैं। वो तो अच्छा होता है कि इन्विजिलेटर्स एट टाइम्स अच्छे होते हैं तो वो बोलते हैं सर इसको प्लीज बाहर कर दो, वरना अभी आप बाहर हो जाओगे, साथ में बैन भी हो जाओगे हमेशा के लिए, है ना। आप ऐसी गलती मत करिएगा, प्लीज do make sure किसी भी प्रकार की एसेसरी, कान में लगाने वाले ईयरबड्स हो गए, गले में पहनने वाला नेकबैंड हो गया, या फिर आपकी स्मार्ट वॉच हो गई, इस प्रकार की कोई भी चीज आप एग्जामिनेशन हॉल में नहीं ले जाने वाले हैं। जी हाँ, कोई भी electronic devices, for example mobile phones तो ऑब्वियस है, इसका तो मैं एक्सपेक्ट करूंगा भी नहीं। कैलकुलेटर्स not allowed, ये मत सोचना क्वांट का पेपर है, कैलकुलेटर तो ले जा ही सकते हैं। स्मार्ट वॉचेस not allowed, या कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस आप अपने जो है एग्जामिनेशन हॉल में नहीं ले जा सकते। Next, bags and luggages. हमेशा मैं कहता हूं प्लीज अवॉइड करना बैग और लगेज ले जाना। कुछ एग्जामिनेशन सेंटर्स टोकन देकर आपको बढ़िया जगह दे देते हैं रखने की, बट कुछ एग्जामिनेशन सेंटर्स कंप्लीटली डिनाई कर देते हैं to take any kind of responsibility for any kind of luggage. तो उस समय क्या होता है, एग्जामिनेशन हॉल के बाहर, यानी उस पूरे प्रेमाइस के बाहर आपको जो है कुछ स्टॉल्स लगे दिखते हैं जो बोलते हैं कि भैया हमको 20 रुपए दे दो, हम आपका बैग जो रखेंगे। बात 20 रुपए की नहीं है, बात यह है कि क्या सेफ्टी है उस जगह पर। आप लोगों ने पता चला अपना मोबाइल फोन रखा बैग में और वो रखा हुआ है वहां पे, चूंकि आपने वहां रख दिया एग्जामिनेशन हॉल के अंदर, ये सोच रहे हो पता नहीं मेरा फोन वापस जाऊंगा तो मिलेगा कि नहीं मिलेगा, चुरा के तो नहीं ले जाएगा, वो सभी के बैग्स कलेक्ट करके गायब तो नहीं हो जाएगा, क्योंकि भाई कोई भी उसके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। उस बंदे को ना ही कॉलेज वालों ने रखा है, ना ही स्कूल वालों ने रखा है, किसी ने नहीं रखा है। सो you never know कि आपको वो चीज वापस मिलेगी भी या फिर नहीं।
समझ में आया? इसीलिए do make sure कि आप कोई भी लगेज या बैगेज अपने साथ कैरी नहीं कर रहे हो। हो सके तो अपने रिलेटिव्स के घर पे छोड़ के जाएं, माता पिता को जो है देकर जाएं। Next, notes and books. Sir notes and books ले जा सकते हैं? Again nobody is going to take the responsibility. अगर आपकी कोई बहुत महंगी बुक है, कोई बहुत फेवरेट बुक है, कोई बहुत अच्छे नोट्स हैं जो आप आगे भी कैरी करना चाहते हो, मत ले जाना। अगर ऐसी कुछ चीज है जो आप एग्जामिनेशन सेंटर तक ले जाना चाहते हो, रिवीजन के लिए आपने कुछ बना रखे हैं फॉर्मूले वगैरह, और फिर उसके बाद आप सोचते हो कि हाँ अब ये भले ही चला जाए मेरे को कोई इशू नहीं, पेपर में ले जाओ, स्टेपल कर लो, वहां तक पढ़ते हुए जाओ, उसके बाद जाकर आप उसको जो है आराम से साइड में कहीं पर रख देना और अपने एग्जामिनेशन देने चले आना, क्योंकि वो कलेक्ट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको नहीं रहेगी। ठीक है, चलिए next is unnecessary items. Sir इसके अलावा आपको कोई भी आइटम नहीं ले जाना है। सर मैं वॉलेट ले जाऊं, पर्स ले जाऊं, किसी प्रकार की एसेसरी ले जाऊं, नहीं नहीं, you are not required to carry any wallet. आपको रिक्वायर्ड नहीं है कि आप जो है अपने साथ वॉलेट लेकर जाएं, प्लीज मत ले जाइएगा। ठीक है, चलिए, so let us move ahead guys and girls. यहां पर ये सारी चीजें समझ में आ गई कि what not to carry. अब बात करते हैं ड्रेस कोड की। सर एक ही तो मौका मिल रहा है, इतने सारे लोग आएंगे, हम भी थोड़ा अच्छे से तैयार होकर जाएं, बढ़िया बालों को वैक्स करके जाएंगे, नहा धो के तैयार होके, नई वाली टी शर्ट, बॉडी बनाई थी हमने, जिम करी थी, टाइट वाली टी शर्ट पहनकर जाएंगे, या फिर गर्ल्स अगर ये चाहती हैं हम टाइट वाली जीन्स पहनकर जाएंगे, स्किन टाइट वगैरह जो भी होता है आप लोगों का। सर एंड मैम ऐसा कुछ भी नहीं करना है, ऐसा कुछ भी मत पहनिएगा जो आपको एग्जामिनेशन हॉल में गर्मी में और भी ज्यादा अनकंफर्टेबल फील करा सकता है। प्लीज do make sure आप बहुत ही ज्यादा लाइट कलर्ड, लाइट वेटेड कपड़े, लूज कपड़े जो हैं वो पहन के जा रहे हैं। जी हाँ, the very first thing is that you have to be in comfortable clothing, यानी आपको ऐसे कपड़े पहनने हैं जो कि वेदर के हिसाब से अप्रोप्रिएट हैं और जो कि बहुत ही ज्यादा टाइट नहीं है, ना ही ज्यादा टाइट है ना ही एकदम ही लूज है। जो आपके नॉर्मल कपड़े होते हैं कंफर्टेबल, उनको आप पहनकर जाइएगा। ठीक है, इसके अलावा फुटवेयर में क्या पहनना है? सर मैं तो बूट्स पहन के जाऊंगा, that is something which goes with my style, या फिर मैं तो सर हील्स पहन के जाऊंगी क्योंकि मुझे तो वही सूट करता है। मत करना, फ्लैट स्लिपर्स एकदम नॉर्मल सी पहन के चले जाओ, कोई शूज मत पहनो, कोई बेलीज मत पहनो, कोई भी आप यहां पर जो है हील्स मत पहनिए, किसी भी प्रकार के बूट्स मत पहनिए, सिंपल स्लिपर्स पहनकर जाना। जी हाँ, I am telling you, slippers पहन के जाना, that will be the most comfortable thing. आप बढ़िया नीचे एक लोअर पहन सकते हो, ऊपर एक बहुत ही पतली सी लाइट सी जो है आप टी शर्ट डाल सकते हो, उसके नीचे आप स्लिपर्स डाल सकते हो। That is the best thing you can do to yourself.
ठीक है। नेक्स्ट, एक्सेसरीज। सर ये मेरी बहुत ही ज्यादा फेवरेट रिंग है, ये मुझे भगवान जी की रिंग है जो मुझे मम्मी ने दी थी, ये मुझे गुस्सा कम करने की रिंग है, ये मुझे इस चीज की रिंग है। गाइज एंड गर्ल्स थोड़ी सी रिक्वेस्ट रहेगी, प्लीज इन रिंग्स को आप बाहर रख के जाना, वहां पर अलग करवा देंगे। कई एग्जामिनेशन हॉल में ये इश्यू होता है, फिर आपको बहुत ज्यादा डिप्रेशन आ जाएगा कि ये इतनी महंगी रिंग थी, मम्मी ने खरीदवाई थी, बनवाई थी और अब इन्होंने बाहर रखवा दी, मेरा एग्जाम कैसे होगा, मैं तो टेंशन में ही रह जाऊंगी। मत ले जाना। लड़कियों को खास तौर पे आप लोग इयररिंग्स पहनते हो, नोज पिन पहनते हो, ये सब कुछ घर पे छोड़ के जाना। You are not required to take any of the accessory, any of the jewellery with you. समझ में आया? वही कहीं गिर गई अगर बाहर, let suppose भीड़ भाड़ में, तो उसका एक अलग इश्यू हो जाएगा कि यार मेरी तो इयररिंग जो है वो एक खो गई है। क्यों टेंशन लेना है, जस्ट बी फ्री, ठीक है। तो ये सारी चीजें भी आप जो है छोड़कर जाएं। और इसके अलावा प्रोहिबिटेड आइटम्स जो है वो मैंने आपको यहां पर बता ही दिया। प्रोहिबिटेड आइटम्स में आपको स्मार्ट वॉचेस नहीं पहननी है, सनग्लासेस नहीं करना है, किसी भी प्रकार का हैवी ज्वेलरी जो है वो आपको यहां पर नहीं ले जानी है, क्योंकि ये चीजें आपके एग्जामिनेशन हॉल के अंदर अलाउ नहीं करी जाती है। क्लियर है? चलिए ठीक है सर। तो यहां पर अगर ध्यान से देखा जाए तो हमने ये देख लिया है कि एग्जाम डे के एसेंशियल्स में आपको क्या ले जाना है। Admit card, photo ID proof, passport size photographs, stationery etcetera. और उसके साथ एडिशनली आप वाटर बॉटल ले जा सकते हो, साथ में एनर्जाल होता है या फिर आपका इलेक्ट्रॉल होता है या फिर आपका जो what we call it Glucon D होता है, वो सब आप डाल के ले जा सकते हो। वॉच में डेफिनेटली आप टाइम चेक करने के लिए एनालॉग वॉच ले जा सकते हो। स्मार्ट वॉच जो है वो आपको नहीं लेके जाना है। स्नैक्स आप हल्के से लाइट, जैसे कि एनर्जी बार्स होते हैं, कुछ नट्स होते हैं, आप ये सब चीजें जो हैं वो अपने साथ यहाँ पर ले जा सकते हैं। इसके अलावा क्या कैरी नहीं करना है, तो किसी भी प्रकार का इलेक्ट्रॉनिक गैजेट आपको कैरी नहीं करना है। मोबाइल फोन हो गया, स्मार्ट वॉचेस हो गए, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हो गए, बैग्स लगेज जो है वो आपको नहीं ले जानी है, नोटबुक्स और बुक्स आपको अपने साथ नहीं लेके जाना है, अननेसेसरी आइटम किसी भी प्रकार का नहीं ले जाएंगे आप अपने साथ, ठीक है। ड्रेस कोड में हमने बता दिया, कंफर्टेबल क्लोथिंग पहननी है, लूज होना चाहिए। फुटवेयर में आप स्लीपर्स पहन के जाइए। Accessories, there is a big no, किसी भी प्रकार की एसेसरी ना लेके जाएं। प्रोहिबिटेड आइटम्स, कोई स्मार्ट वॉच नहीं, कोई ज्वेलरी नहीं, किसी भी प्रकार का नेकलेस, इयररिंग, रिंग, ये सब ना लेके जाएं। अब आती है final tip. Sir final tip before the examination is, examination centre में कम से कम आधे से एक घंटे पहले आप पहुंच जाएं। मैं हमेशा सजेस्ट करता हूं एक घंटे पहले, बाकी आपकी चॉइस है, अगर आप आधे घंटे पहले जाना चाहते हो, आपका नोन है वो, तो आप जा सकते हैं, बट I always suggest एक घंटे पहले आप एग्जामिनेशन हॉल में पहुंच जाएं।
Sink in that feeling of the examination. पता करो भाई कहां पे मेरा रोल नंबर है, कहां मुझे बैठना है, ये सब आराम से करो, कोई जल्दबाजी में मत करो, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले अराइवल टाइम जो है वो पता होना चाहिए कि आप बढ़िया आराम से 1 घंटे पहले एग्जामिनेशन हॉल पहुंचे। लेकिन एग्जामिनेशन तो कल है, आज रात को सर एंजाइटी हो रही है, कल हम पहुंच पाएंगे नहीं पहुंच पाएंगे, एग्जाम होगा नहीं होगा, यार ये सब मत सोचो। Please do rest well. आज रात को अच्छे से रेस्ट करना आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। जितना बेहतर तरीके से आप रेस्ट करोगे उतना आपके लिए बेहतर होगा। So resting well is very important. आज आप बढ़िया साउंड स्लीप लीजिए, उसके बाद आप कल सुबह वहां एग्जामिनेशन हॉल पहुंचिए। एग्जामिनेशन हॉल पहुंचने के बाद स्टे काम। थोड़ी भी एंजाइटी अगर होती है लोगों को देखकर, भीड़ को देखकर, take a deep breath. You should know आपका कंपटीशन इन सभी बच्चों से नहीं है, आपका कंपटीशन मार्क 100 है, मुझे मिनिमम 100 मार्क्स लेकर आने हैं, वो मैं एग्जामिनेशन हॉल में देखूंगा, मुझे भीड़ से नहीं घबराना है। समझ में आया? कई बच्चे भीड़ देखकर ही अपना एग्जाम खराब कर देते हैं। आपको ऐसा नहीं करना है, आपको यह इंश्योर करना है कि आप स्टे काम रहें वहां पर। अगर आपको एंजाइटी होती है, पैल्पिटेशन फील होता है, बहुत ज्यादा दिल की धड़कनें तेज होती हैं और आपको अपने दिल की धड़कनें यहां ब्रेन में सुनाई दे रही होती हैं, क्या करना है? Take deep breaths continuously. आप 7 to 8 times deep breaths लीजिए। Sink in that feeling that yes, this is the moment for which we have been preparing for almost 6 months now. अब हम जो है यहां पर आ चुके हैं, this is our D day, इसी दिन के लिए हमने जो है इतनी मेहनत करी थी, अब हमें यहां पर परफॉर्म जो है वो करना है जी। इसके अलावा sir and ma'am, yes, computer screen पे और एडमिट कार्ड पे आपको कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए हुए होंगे। प्लीज उन इंस्ट्रक्शंस को आप बहुत अच्छे से पढ़िएगा, जल्दबाजी मत करिएगा। कई बच्चे होते हैं वो इंस्ट्रक्शंस को सही तरीके से पढ़ते नहीं हैं और उसकी वजह से फिर एग्जामिनेशन हॉल में बहुत सारी चीजें आप जो है वो स्पॉइल कर देते हैं। इसीलिए what is important is कि आप एक एक इंस्ट्रक्शन को आराम से पढ़ें। मत भूलिएगा, you are going to be future lawyers, and चूंकि आप लॉयर्स हो, मैं हमेशा क्या बोलता हूं sir, God lies in details. तो हमेशा डिटेल पे जो है फोकस करना है, डिटेल ओरिएंटेड आपको जो है रहना है। इसीलिए please do read the instructions carefully. जी हाँ गाइस, इसी के साथ I would like to wish you all a very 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 good luck for your examination. I know all of us will do the best of our abilities. आप सभी वो सारी चीजें अचीव करोगे जिन चीजों को आपने यहां पर टारगेट किया था। बट जाने से पहले मैं बस एक लास्ट चीज आपको कहना चाहूंगा। आपने एग्जामिनेशन के लिए बहुत मेहनत करी है, 6 महीने हमने दिन रात बहुत एक किए हैं। आपको पता है कि हमने किस प्रकार से खून पसीना सब एक किया है। आप लोगों ने खाना त्यागा है अपना, नींद त्यागी है अपनी, और आपने बहुत सारे क्वेश्चंस जो है वो प्रैक्टिस किए हैं। Yes, this is a fact. अब प्लीज फॉर गॉड सेक जल्दबाजी में अपना एग्जाम खराब मत करिएगा। There will be a lot of kids जो कि क्या करते हैं, जल्दबाजी में अपना पेपर अटेम्प्ट करते हैं और वो मिस कर जाते हैं कुछ वर्ड्स को, जैसे कि not, can not, incorrect. तो आपको ये पता होना चाहिए कि आपका फोकस किस चीज पे है, है ना। तो फोकस पॉइंट्स आपके ये वर्ड्स होने चाहिए कि आपसे पूछ क्या रहा है, पहली चीज। दूसरी चीज, प्लीज do make sure कि भले ही आपको आंसर पहले ही ऑप्शन में मिल जाए या आपका इंस्टिंक्ट बोले कि भाई यही तो है correct answer, despite of that what is required is कि आप इनको बहुत ज्यादा अच्छी तरीके से सारे के सारे ऑप्शंस को पढ़ रहे हो। You are required to read every single option. जरूरी है हर एक पर्टिकुलर ऑप्शन को यहां पर रीड करना। इसीलिए गलती मत करिएगा कि आप केवल और केवल एक ही ऑप्शन को यहां पर रीड करके आंसर कर दें। हर ऑप्शन को उतना ही महत्व दें और उसके बाद आपको उसमें से चूज क्या करना है, most appropriate answer, most appropriate answer. ठीक है। When we talk about the legal section, principle is everything. Principle में जो दिया है वो आपके लिए पत्थर की लकीर है। आपका ये बॉडी, आपका ये माइंड, ये पूरा का पूरा हार्डवेयर है, इसको ब्लैंक कर देना। प्रिंसिपल में जो दिया गया है उसको आप अपने ब्रेन में इनपुट करना and that is your software. आपका ब्रेन सिर्फ वही समझे जितना कि आपको सॉफ्टवेयर यानी कि प्रिंसिपल के थ्रू दिया गया है। केवल और केवल उतनी ही चीज जो है आपको यहां पर समझने की जरूरत है। अब जब आप इन सभी चीजों को एक साथ क्लब करोगे तो यस, ये आपको आपके एग्जामिनेशन को निकालने में मदद करेगा। ठीक है। एंजाइटी, डर, भय सबको लगेगा, आपको भी लग रहा है, वेरी गुड। हर वो बच्चा एक्सेल कर पाएगा जिस बच्चे ने यहां पर इन चीजों को जो है ओवरकम कर लिया। हर वो बच्चा एक्सेल कर पाएगा जिस बच्चे ने यहां पर डर वगैरह वगैरह इन सारी चीजों को ओवरकम किया होगा, है ना। इसीलिए आपसे क्या रिक्वायर्ड है कि आप काम कंपोजर मेंटेन करें, इन सब चीजों पे फोकस करें जो मैंने आपको बताया। And one more last but very important thing I just forgot, जब भी आप किसी पर्टिकुलर ऑप्शन का या किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन का option as an answer tick कर रहे हो कि हाँ भाई ये है हमारा आंसर, तो ये इंश्योर करना, ये चेक कर लेना कि वो आंसर आपका मार्क हुआ है या नहीं हुआ है, क्या वो ग्रीन हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है, वो आपको चेक करना जरूरी है। कई बच्चे क्या करते हैं, वो नेक्स्ट कर देते हैं ये सोचकर कि वो क्लिक हो गया है, बट ये चेक नहीं करते हैं कि वो आंसर सबमिट हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है। प्लीज ये गलती मत करना, बनी बनाई किस्मत आपकी, पूरी की पूरी मेहनत आपकी यहां बिगड़ सकती है। इसलिए हर एक क्वेश्चन के बाद calm and compose, every question should be your problem जो कि आपको सॉल्व करनी है, one question at a time. पूरे के पूरे 150 क्वेश्चन एक बार में नहीं कर देने, one question at a time, एक बार में एक क्वेश्चन। ऐसा भी हो सकता है आप एग्जामिनेशन में जाओ, आपको लगातार 5-6 क्वेश्चन नहीं बनेंगे, डिप्रेशन में मत आना, हमको सिर्फ 100 नंबर चाहिए है, क्वेश्चन 150 है, 50 क्वेश्चन का भी वेरिएशन यहां पर है, तो आप समझ सकते हो सेफ साइड कितना है। दिमाग से खेलना है, स्मार्ट प्ले करना है, आपको यहां पर पूरे के पूरे क्वेश्चंस के आंसर सही नहीं देने हैं, केवल और केवल आपको क्या करना है सर, आपको फोकस करना है over what sir, over the cut off. हमारे माइंड में एक कट ऑफ हमने तय कर लिया, that is 100, उसको ही लेके जाएंगे, उसके ऊपर जितने भी आ सके वो हमारी मेहनत होगी, उसके नीचे नहीं आने देना है हमें, चाहे कुछ हो जाए, ठीक है। आंसर्स सबमिट कर देना, जब फाइनल सबमिशन कर रहे हो उसके पहले पेपर चेक कर लेना। पेपर को 3 राउंड में करना, पहला राउंड will be जहां पर आपको सारे क्वेश्चंस बनते हैं, सिर्फ उन्हीं को करें। सेकंड राउंड वुड बी जहां आपको दिमाग लगाना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा, and third round would be जहां पर आप इंटेलिजेंट गेसिंग करोगे। That would be the last round of your examination. समझ में आया? चलिए, इसी के साथ I believe मैंने आपको वो सभी चीजें बता दी हैं जो आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है। वन लास्ट थिंग, आप सभी को पता है BEING, ये हमारा टेलीग्राम आईडी है, बीइंग आदित्य राय। इस टेलीग्राम आईडी पे आप लोग जाकर ज्वाइन कर लेना। जैसे ही एग्जामिनेशन ओवर हो, the very first thing that you guys need to do is आप आकर बताएंगे कि आपका एग्जाम कैसे गया है। यहां पर एक डिटेल्ड मैसेज डालिएगा, कैसा एग्जाम था, आपका सेंटर कहां पे था, क्या क्या हुआ, कैसा आपका गया, और किस तरीके से हमारी जो मेहनत यहाँ पर थी हम सभी ने साथ में करी थी, वो कितनी फ्रूटफुल यहाँ पर हुई है, ठीक है। चलिए, with this I am signing off. My name is Aditya Rai. I wish you all a very good luck, all the very best. Do the best of yourself, the best version of yourself shall be coming on tomorrow. अपना बेस्ट वर्जन लेकर आए and do the best of yours, जो भी आप कर सकते हो कल, एंड अपना नाम जो है, अपने माता पिता का नाम जो है, हमारा नाम जो है वो जरूर रोशन करें। With this I am signing off. My name is Aditya Rai. Thank you so very much for your valuable time. Keep studying, keep grilling. जय हिंद, जय भारत।